हेलो एवरीवन, मैं हूं advocaterahulmishra। आज छुट्टी का दिन है, संडे का, इसलिए मैं कुर्ते पजामे में बैठा हूं। हम लोग वीडियो बनाते हैं आज इस टॉपिक पर जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और आप में से बहुत सारे लोग इसको झेल रहे हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जैसे ही आपके अगेंस्ट कोई फॉल्स 498A का मुकदमा आपकी वाइफ ने दर्ज कराया है, ठीक, और उनको पता चल जाता है कि उसमें कुछ होना नहीं, मतलब आपकी इमीडिएट अरेस्ट तुरंत हो नहीं रही है, आपने बेल करा रखी हुई है, कुछ होना नहीं है, और आपकी जॉब पर उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, आपकी लाइफस्टाइल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है, आप अरेस्ट नहीं हो रहे हो। मतलब जहां झूठा मुकदमा दर्ज कराया गया 498A का, 498A बेसिकली इसलिए दर्ज कराया उन्होंने फर्जी का, ताकि वो आपसे मेंटेनेंस क्लेम कर सके, आपको हैरेस कर सके। अब खाली 498A दर्ज होने से आप हैरेस तो हो नहीं पा रहे, तो इस कंडीशन में आपकी वाइफ क्या करती हैं, 313 का और 377 का तड़का लगा देती हैं। अब ये ऑफेंस ऐसे होते हैं जो कि कॉग्निजेबल होते हैं, इसमें इमीडिएट अरेस्ट हो सकती है, इसलिए ये सारे ऑफेंसेस आपके ऊपर लगाए जाते हैं ताकि आप हैरेस होते रहो, बाद में उनके साथ मांडोली करो। और मतलब मांडोली का मतलब महाराष्ट्रियन लैंग्वेज में है ये, और उसका मतलब होता है कि नेगोशिएशन करो, कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश करो। अब आपको पता है कि सामने वाली पार्टी ने आपके ऊपर झूठे मुकदमे लिखाए हुए हैं, झूठी एफआईआर लिखाई हुई है इस मामले को। आपको सिर्फ वो हैरेस करना चाहती है, इमीडिएटली आपको जेल भेजना चाहती है, आपकी वो नौकरी छुड़वाना चाहती है, ये सब आप जानते हो। ये सारी की सारी चीजें उसकी बैड इंटेंशन है। अब ऐसी बैड इंटेंशन में सामने वाली पार्टी 313 और 370 लगवा दे रही है आपके ऊपर, तो इससे आखिरकार आप निकलोगे कैसे? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं advocaterahulmishra, आप सभी का मेरे इस चैनल पर स्वागत है। मैं वीडियो आगे बढ़ाऊं उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगला अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं या आप लोगों ने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे भारतीय कानून आपको बेहद आसान भाषा में पता चल सके। साथ ही साथ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको अपॉइंटमेंट के लिए मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर आप अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराइए, उसके बाद ही मेरी और आपकी बात हो पाएगी। खैर, हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, 313 जो धारा लगाई जाती है, आपकी वाइफ 313 आईपीसी लगवाती है, तो उसका मतलब क्या हो गया कि उन्होंने स्त्री की इच्छा के विरुद्ध जाकर उसका गर्भपात कराया है, यानी कि उसका आपने जो है अबॉर्शन करवाया है उसकी इच्छा के विरुद्ध। अब इस कंडीशन में आपकी पत्नी ने आपके ऊपर आरोप लगा दिया, अब क्या करना है? अब तो आप सोच रहे होगे कि अब तो मैं गिरफ्तार हो जाऊंगा, बचूंगा कैसे? तो इस कंडीशन में देखिए, बचने का सिंपल सा तरीका है। आपके पास आईओ आएगा, वो जांच करने के लिए आप आईओ को सीधे सीधे, यानी कि इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर या दरोगा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर अगर आ रहा है तो उसको कहिए जो भी ये कह रही हैं ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अगर मान लीजिए इन केस अगर कभी आपकी वाइफ का मिसकैरेज हो गया, मिसकैरेज एक अलग चीज है और एबॉर्शन एक अलग चीज है, ठीक है। मान लीजिए मिसकैरेज आपकी वाइफ का किसी डिसीज की वजह से हो गया और जैसे कोई प्रॉब्लम हो गई, उनको मेडिकल इश्यूज आ रहे हैं, तो ज्यादातर मिसकैरेज बेसिकली मेडिकल इश्यूज की वजह से होते हैं। मेडिकल इश्यूज आ रहे हैं तो आपने उनको हॉस्पिटल में एडमिट कराया होगा, उनके घर वालों को बताया होगा, तो डॉक्टर का आप पर्चा लगाइए, आप मेडिकल एग्जामिनेशन जो भी कराया है आपने उसका एविडेंसेस लगाइए, जैसे आपने एक्सरे करवाया हुआ, सिटी स्कैन करवाया हुआ, या उसको क्या कहते हैं मेडिकल लैंग्वेज में, I don't remember, ठीक है, आप समझ रहे हैं मैं जो कह रहा हूँ। तो अगर वो सारी चीज़ें आपके पास है, सारे डॉक्यूमेंट जो भी मेडिकल से संबंधित हैं कि आपकी वाइफ का एबॉर्शन किस लिए कराना पड़ा या मिसकैरेज किस तरीके से हुआ, किस लिए हुआ, तो सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट हैं वो अगर आप सही हैं तो सीधे सीधे आईओ को प्रेजेंट कर दीजिए, तो आईओ जांच कर लेगा और ये धारा आईओ अपने लेवल पे ही हटा देगा। कभी कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि माँ और बच्चे दोनों की जान खतरे में रहती है, ठीक, तो उसमें हस्बैंड की और उसकी फैमिली वालों की कंसेंट ली जाती है कि हम एबॉर्शन कर देंगे, वाइफ आपकी नहीं तो बच नहीं पाएंगी, उनकी डेथ हो जाएगी, तो उस कंडीशन में भी आप एबॉर्शन करा सकते हैं। तो मेडिकल में बेसिकली ये है ना कि वाइफ की जान बचाने के लिए आप बच्चे की जान ले सकते हो, अगर अनबॉर्न बेबी है तो ठीक है, कोई बात नहीं, वाइफ बचनी चाहिए। हम्म तो ये चीज़ें आप कर सकते हो। तो क्लियर है इससे कि अगर 313 लगी हुई है तो अगर आपके फर्जी लगाई है आपकी वाइफ ने ठीक होने के बाद उस बीमारी से, तो आप बताइए। और अगर मान लीजिए कभी मिसकैरेज हुआ ही नहीं है, आपकी वाइफ ने बोला कि मिसकैरेज मेरा इन्होंने करा दिया या मेरा इन्होंने गर्भपात करा दिया, कभी गर्भपात हुआ ही नहीं, मेडिकल होएगा, साफ साफ क्लियर पता चल जाएगा कभी गर्भपात हुआ ही नहीं है, तो आप डर किस बात से रहे हो, कुछ नहीं होना है, आप बचे रहेंगे। दूसरी धारा जो 377 लग जाती है, 377 सबसे संगीन धारा है। ये क्या होता है कि बहुत मतलब बेइज्जत करने वाली धारा है। इसमें आप 377 लगाएंगे तो क्रॉस एग्जामिनेशन होगा, तो वकील न जाने क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा, जज साहब न जाने क्या क्या पूछेंगे, दरोगा आपसे क्या क्या पूछेगा, आपका मान सम्मान प्रतिष्ठा तो ऐसे ही नष्ट, नष्ट हो जाने वाला है जो बची कुची हुई है, ठीक है। तो अगर नहीं है आप तो 377 प्लीज मत लगवाया करिए, कोई मतलब नहीं है इसका। लोग लेकिन ट्रेंड चल गया फर्जी में इसको लगवा देते हैं हस्बैंड के ऊपर, तो उस चीज से बचिए। लेकिन अगर मान लीजिए आप हस्बैंड हो, आप जान रहे हो आपने नहीं कराया, वाइफ ने तो आरोप लगा दिया क्योंकि ये प्राइवेट प्रीमाइसेस में हो रहा है, कोई इसका गवाह तो होगा नहीं, विटनेस होगा नहीं, तो इस कंडीशन में क्या कराइए, आप आईओ को बोलिए कि मैंने क्लियरली बता रहा हूं, मैंने कुछ भी नहीं करा हुआ है, आप मेडिकल करा लीजिए, ठीक है। मेडिकल कराएंगे, मेडिकल में सब कुछ क्लियर क्लियर पता चल जाएगा, कुछ नहीं होना। तो टेंशन नहीं लेने का है, आपके ऊपर धारा चाहे जो भी लग जाए, आपको एकदम क्लियर माइंडसेट से स्टेप बाय स्टेप काम करना है, बेबी स्टेप्स लेके काम करने हैं, टेंशन नहीं लेना। कई बार क्या होता है ब्रदर और फादर के ऊपर 354 भी लग जाती है, छेड़खानी का आरोप भी महिलाएं लगा देती हैं, तो इस कंडीशन में आपका मान सम्मान प्रतिष्ठा नष्ट होने की ओर अग्रसर हो जाएगा। जब आप इन सारी चीजों से निपट जाइए, ठीक है, कि आप निर्दोष साबित हो रहे हैं इसमें, उसके बाद 499 डेफेमेशन का मुकदमा वाइफ के ऊपर दर्ज कराइए और उनको जेल भिजवाइए, मानहानि जो आपकी हुई है। तो इस तरीके से आप अपने आप को सेफ गार्ड करिए। हर चीज का मूल मंत्र दोस्तों यही है, कंक्लूजन, कि आप डरिए मत, कोई भी धारा आपके ऊपर लग रही है डरिए मत, उसका डट कर सामना करिए, अप्रोप्रिएट तरीके से स्टेप बाय स्टेप आप कदम उठाइए, आपके पक्ष में जीत डेफिनेटली होने वाली है। Nobody can defeat you at any cost. Again, I would like to say that if you are interested in talking to me on my phones, then please book your appointment, schedule your appointment along with us via WhatsApp, that is in description. And if you are interested in following me on social media handles, please do follow over there. The link is in description. Thank you so much. Jai Hind.